नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Guruji ki Duniya पे। तो दोस्तों, अक्सर लोगों को acidity हो जाती है, चाहे बड़ा हो, बूढ़ा हो या जवान हो, किसी को भी हो सकती है। तो आज हम आपको जो बताने जा रहे हैं कि दो तीन दिन में acidity को जड़ से कैसे भगाएं। तो दोस्तों, आज आओ हम आपको बताते हैं कि करना क्या है। तो दोस्तों, अब आपको करना क्या है, आपको लेने हैं दो केले। दो केले ले लिए और आपको लेनी है कुटी हुई थोड़ी चीनी, आप खांड या बूरा भी ले सकते हैं। और आपको लेना है चार पांच इलायची कुटी हुई। तो इसके बाद आपको क-, क्या करना है, आपको गैस जलानी है। गैस जलाने के बाद आप दोनों केले को गर्म होने दें ताकि उनकी ठंडक निकल जाए, क्योंकि केले का तासीर होता है ठंडा, इसलिए उसको गर्म करना जरूरी है। आप अच्छे से उसको घुमाते हुए गर्म कर लें। जब वो पूरी तरह गर्म हो जाए तब तक उसको गर्म करते रहें। तो दोस्तों, अब हमने दोनों केलों को पूरी तरह गर्म कर लिया। इसके बाद आपको करना क्या है, आपको चाकू से केले को काटना है। तो ये काट लिया इसको। अब इसमें थोड़ी ये बूरा डालनी है, थोड़ी थोड़ी बूरा पू-, पूरे कटे हुए में डाल लें। अब इसमें डालनी है आपको इलायची पाउडर कूटा हुआ। इसी तरह आप दूसरे केले में भी डाल लें और इसका ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद आपको लेनी है मिक्सी और केले को छील लेना है। केले को छील लेने के बाद आपको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के मिक्सी में डाल लें। तो ये कट गए हैं। तो अब आपको इसका करना क्या, इसको बनाना है चटनी, ग्राइंड कर लेना है ताकि अच्छे से नरम चटनी बन जाए। तो दोस्तों, आपकी ये चटनी तैयार हो गई। अब आपको इसको एक कटोरी में डाल लेना है। तो ये आपकी चटनी बनकर हो गई तैयार। जैसा कि आप देख रहे हो, ये आपकी चटनी बनकर हो गई तैयार। अब आपको करना क्या है, ये लेनी है और आपको इसे खाना है। आप इसको खाने के साथ खा सकते हैं। आप चाहो तो इसकी जगह एक रोटी कम खा लें, लेकिन ये चटनी ज़रूर इस्तेमाल करें। अगर आप इसको इस्तेमाल करते हो तो आप पाओगे कि दो तीन दिन में आपकी acidity जड़ से ख़त्म हो गई है। तो दोस्तों, आप इस चटनी का इस्तेमाल करें और acidity भगाएं और इसका फ़ायदा उठाएं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको प्लीज़ लाइक कर दें और शेयर कर दें ताकि और लोग भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन दबा लें ताकि आप आने वाले किसी भी आयुर्वेदिक घरेलू नुस्खे को मिस ना कर सकें। धन्यवाद।